हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चानल अज हम बनाएंगे किड्स पर्स उसके लिए 6 cm by 5 cm का पीस लिया है हमने दो पीस लेंगे 5 cm by 4 cm का वन पीस लेंगे इसे ऐसे फोल्ड करेंगे साइड से से कर्वाश शेप देंगे और उसे कट करके लेंगे बताएगाई साइज से कैन्वस कट कर लेंगे और उसे अस्तर के ऊपर स्टिक कर लेंगे मेन फैबरिक और नौन वोन क्लोथ के भी कटिंग कर लेंगे आप नौन वोन क्लोथ के बिना भी बना सकते हो 35 cm का बेंट लिया है आप कोई भी लेस ले सकते हैं मेन फैब्रिक, कैन्वोस विद अस्तर और नॉन क्लोथ लिया है इस तरह से हमें बागी के भी पीस रेडी कर लेने है इस तरह से कपड़ा लेके हमें करवशिप में स्टीच करना है साइड से थोड़ा कट देना है फिर इसे हमें सीधा कर लेना है फिर उपर से और एक स्टीच देनी है स्क्वेर वाला पीस रखना है उस पे ये बनाए हुआ पीस रखना है और फिर नॉन वोन क्लोथ रखना है और स्टीच करना है हमें उपर से फिर साइड से भी स्टीच कर लेंगे इसे हम सीधा कर लेंगे इसी तरह से और एक पीस स्टीच कर लेना है उपर से स्टीच कर लेंगे फिर साइड से भी स्टीच कर लेंगे फिर हमें इसे सीधा कर लेना है, फिर उपर की साइड से हमें इस तरह से फोल्ड करना है और स्टीच करना है, अभी हम वेल्क्रो लेंगे, वेल्क्रो के लिए हम मार्क कर लेंगे, दोनों साइड में, फिर वेल्क्रो अटाच कर लेंगे, इसी तरह से दूसरी साइड पे भी वेल्क्रो अटाच कर लेंगे, बेल्ट लेना है, बेल्ट ऐसे साइड में रखे स्टीच करना है, दूसरी साइड में भी रखे और स्टीच कीजिए, और इसे कॉर्णर में ऐसे टर्न करके हमें स्टिच करना है दूसरी साइड में भी स्टिच कर लेंगे यह देखिया हमारी परस बनके रेडि है थेंक्यू बाबाई